हेलो साथियों, नमस्कार। मैं आशीष कुमार आपके अपने प्यारे से YouTube channel Sunrise Rail Update में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज आप लोगों के बीच में मैं एक station master के payment के ऊपर चर्चा करूंगा और बताऊंगा कि जो एक station master होते हैं वो जितना मेहनत से ड्यूटी करते हैं तो उनका जो सैलरी होता है वो कितना मिलता है और कौन-कौन से अलाउंस हैं जो उनको एक्स्ट्रा मिलता है। साथियों, आपको जैसा कि पता है कि ये जो जनवरी में डीए बढ़ के 50% हुआ है, तो अप्रैल का पे स्लिप है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो 50% होने के बाद इनका जो station master हैं उनकी सैलरी कितनी हुई है और कौन-कौन से अलाउंसेज में वृद्धि हुई है। तो साथियों, अगर आप भी station master की तैयारी कर रहे हैं या तो इसके बारे में जानना चाहते हैं तो ये video को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए मैं ले चलता हूं आपको station master के पे स्लिप के ऊपर। और साथियों, video शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हमेशा लेटेस्ट video आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो चलिए आज के टॉपिक के ऊपर। तो साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये दानापुर मंडल जो ईसीआर का डिवीज़न है उसमें एक कार्यरत station master का पे स्लिप के ऊपर लेके आ चुका हूं और इसमें बताऊंगा कि जो station master की सैलरी होती है वो कितना होता है। तो साथियों देखिए, ये अप्रैल 2024 का पे स्लिप मैं लेके आ चुका हूं, जो कि 50% डीए होने के बाद 50% जो आपका डीए है वो होने के बाद इनका जो सैलरी है कितना बना है। और जो भी SM बनने की चाहत में है उनको ये जानकारी होना चाहिए कि उनकी सैलरी कितना बनेगा। तो साथियों, जो ये SM होते हैं, station master होते हैं, वो ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए उनका डिटेल है और जो बाकी मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए साथियों, जो इनका डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो 10/11/2012 का है। 2012 का ज्वाइनिंग इनका है, जो कि ये लेवल 7 में पहुंच चुके हैं। और इनका जो बेसिक पे है वो 49,000 है और इनका इंक्रीमेंट डेट है 1/7/2024। तो चलिए साथियों, मैं इनके अर्निंग पे लेके आ चुका हूं। तो देखिए, जो इनका बेसिक पे है वो उनचास हज़ार रुपया है, जबकि दो हज़ार बारह के ज्वाइनिंग है तो इनका बेसिक है उनचास हज़ार रुपया है। और ड्रेनेज अलाउंस जो डीए है आपका 50% होने के बाद ये आपका चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपया है। एरियस डीए है, ये तीन मंथ का एरियस डीए है, वो आपका उन्नीस सौ साठ रुपया पर मंथ के हिसाब से तीन मंथ का मिला हुआ है। उसके बाद house rent allowance, house rent allowance जो इनका है चार हज़ार चार सौ दस रुपया, ये जेड वन सिटी में आते हैं। जैसा कि आपको पता है कि एक्स वाई जेड है कि जो हाउस रेंट का अलाउंसेज होता है तो उसमें अभी जो है नौ, अठारह और सत्ताईस चल रहा है, जो पचास परसेंट होने के बाद इसमें बढ़ने के बाद हो जाएगा दस, बीस, तीस हो जाएगा, जो कि अभी उसका ऊपर नहीं मिला है। ये जो मिल रहा है वो नौ, अठारह और सत्ताईस के ऊपर मिल रहा है। तो हाउस रेंट अलाउंस हो गया ये उन्नीस सौ चार हज़ार चार सौ दस रुपया। अब ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस जो आने जाने का किराया होता है वो सत्ताईस सौ रुपया है और तीन महीना का एरियर दिया गया है बहत्तर बहत्तर रुपया तीन मंथ का। उसके बाद देखिए साथियों, नाइट ड्यूटी अलाउंस जिसको एनडीए कहते हैं, एनडीए कहते हैं, वो इनका मिला हुआ है चार हज़ार छः सौ छियासी रुपया। साथियों एनडीए होता है जो सबका अलग-अलग हो, होता है बेसिक के अनुसार से, और कितना आवर्स आप नाइट करते हैं उसी के हिसाब से आपको मिलेगा। ये तो आपका घट बढ़ सकता है। और देखिए साथियों, ये एक और नाइट ड्यूटी अलाउंसेज है जो एरियर बना हुआ है, जो पिछले मंथ नहीं मिला होगा, उनका है चौंतीस सौ नवासी रुपया। और नेशनल हॉलीडे अलाउंस जो अगर कोई एनएच के दिन अगर ये ड्यूटी करते हैं तो उनका एक दिन का जो अलाउंस होता है ये छः सौ तीस रुपया होता है। अब साथियों इनका जो कटौतियाँ है जो कटता है, देखिए railway employ insurance scheme C के तहत तीस रुपया कटा हुआ है। New pension scheme tier one जिसको एनपीएस कहते हैं वो सात हज़ार नौ सौ अड़तीस रुपया कटा है। और इनकम टैक्स जो हम लोग सरकार को टैक्स भरते हैं तो उनका टैक्स के रूप में कटा हुआ है अड़तीस सौ पचहत्तर रुपया। और स्टाफ बेनिफंड ईसीआर दानापुर ये पच्चीस रुपया है।
तो साथियों, इस तरह से जो है इनका सैलरी का विवरण है जो कि 50 परसेंट होने पर, डीए होने पर। तो अब देखते हैं कि इनका जो ग्रॉस सैलरी है वो कितना बना है, कटौतियाँ होने के बाद कितना हुआ है और नेट पेमेंट इनको कितना मिला है। तो साथियों देखिए कि यहाँ पे जो इनका एल एच ए पी है वो 224 है और उसके बाद साथियों नेट पेमेंट जो है इनका बना है तिरासी हज़ार छः सौ तैंतालीस रुपया। मतलब जो इनका नेट पे है, नेट पे ये है तिरासी हज़ार छः सौ तैंतालीस रुपया टोटल। तो साथियों इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो एक स्टेशन मास्टर की जो सैलरी होती है वो बहुत ज़्यादा सैलरी होती है। स्टार्टिंग में भी उनको पचास साठ के बीच में मिल जाता है और जैसे जैसे बढ़ते हैं इनके अलाउंसेज वगैरह बढ़ते जाते हैं, बेसिक में वृद्धि होते जाता है, तो इस प्रकार से इनको बहुत पेमेंट मिलता है। तो साथियों जो भी तैयारी कर रहे हैं स्टेशन मास्टर के, उनको ये पता होना चाहिए कि कितना सैलरी स्टार्टिंग में मिलेगा। और उसी तरह का से आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे आपका महंगाई भत्ता बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी सैलरी में इजाफा होते रहेगा। तो साथियों मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और जो खास करके रेलवे की तैयारी कर रहे हैं स्टेशन मास्टर की, उनको जानकारी, उनको जानना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अनुमान लगा सके कि जब हमारी जॉब होगी तो कितना हमारी सैलरी मिलेगी। तो साथियों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।